जय हिंद दोस्तों, मैं हूं अनूप और आप सब लोग देख रहे हैं global conflict hindi. तो दोस्तों, इंडिजीनियस हथियारों को लेके हुआ है एक बहुत ही बड़े और महत्वपूर्ण डेवलपमेंट। बेसिकली यहाँ पे टोटल दो हथियारों को लेके डेवलपमेंट को किया गया है, जिनमें एक हथियार तो Indian Navy को मिलने जा रहा है, जिसे कि दुनिया के सबसे लंबे रेंज का टॉर्पेडो कहा जा रहा है। दोस्तों, ये कोई बीस, तीस या पचास किलोमीटर दूर तक टारगेट को निशाना बनाने में सक्षम वाले टॉर्पेडो नहीं है, बल्कि बताया जा रहा है कि इसका रेंज छह सौ सत्तर किलोमीटर है। जबकि दूसरे इंडिजीनियस हथियार के रूप में इंडियन आर्मी को एक ऐसा हथियार मिलने जा रहा है जो चाइना के बॉर्डर में भी लगेगा और पलक झपकते ही चाइना के हवा में उड़ने वाले एयरक्राफ्टों को जमीन पे ले आएगा। दोस्तों, आज के इस वीडियो में आप लोगों को इन दोनों हथियारों के बारे में बताऊंगा, लेकिन डिटेल में जानने के लिए वीडियो के आखिर तक बने रहिए और चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक जरूर कीजिए। दोस्तों, defence research and development organisation की तरफ से बनाए गए एक ऐसा हथियार है जिसे कि हाइब्रिड हथियार कहा जाता है। और दोस्तों, इस हाइब्रिड हथियार के बदौलत जो Indian Navy के टॉर्पेडो है, इसका रेंज पचास या साठ किलोमीटर नहीं बल्कि बढ़ के आने वाले समय में छह सौ से साढ़े छह सौ किलोमीटर तक हो जाएगा। और दोस्तों, ये जो और दोस्तों टॉर्पेडो जो धीमे रफ्तार से आगे बढ़ता है, उसके लिए जहां पे छह सौ से सात सौ किलोमीटर के दूरी को पूरा करने के लिए कई घंटे समय लग सकता है या फिर कहे तो कभी-कभी पूरा दिन लग सकता है, तो वहीं पे drdo जिस तरीके का हथियार का डेवलपमेंट किया है, इससे इतना डिस्टेंस को कवर करने के लिए ऐसे टॉर्पेडो को कुछ ही मिनट लगेगा। और दोस्तों, अब रिपोर्ट में बताया जा रहा है कि Indian Navy के लगभग सभी तरीके के फ्रंटलाइन जहाज में ये खतरनाक हथियार लगने जा रहा है। दोस्तों, मैं यहाँ पे स्मार्ट हाइब्रिड मिसाइल का बात कर रहा हूँ, जो कि drdo की तरफ से डेवलप किया हुआ लॉन्ग रेंज के supersonic missile assisted torpedo system है और इसे पहले basically truck based coastal defence batteries के रूप में ही डेवलप किया गया था। पर अब Indian Navy की तरफ से प्लान बनाया जा रहा है कि इसे किस तरीके से Indian Navy के जो फ्रंटलाइन वॉरशिप है उसमें लगाया जा सके, ताकि इन जहाजों के जो एंटी सबमरीन वॉरफेयर कैपेबिलिटी है उसे और मजबूत किया जा सके। दोस्तों, ये जो कैनिस्टर बेस्ड स्मार्ट मिसाइल है, ये असल में एक तरीके का हाइब्रिड मिसाइल सिस्टम है, जिसका टोटल दो पार्ट है। एक पार्ट में ये तो मिसाइल का होता है, जबकि दूसरे पार्ट में ये एक टॉर्पेडो होता है। रिपोर्ट के मुताबिक ये जो सिस्टम है जो टॉर्पेडो को कैरी करता है, वह असल में drdo की तरफ से बनाया हुआ advanced light torpedo shyena है और ये जो टॉर्पेडो है ये एंटी सबमरीन वॉरफेयर रोल के लिए ही बनाया गया है। स्मार्ट मिसाइल का असल में रेंज करीबन छह सौ पचास किलोमीटर है और advanced light torpedo shyena जो है उसका रेंज करीबन बीस किलोमीटर है। और दोस्तों, इस दोनों रेंज को अगर एकत्रित किया जाता है तो कुल मिला के ये छह सौ सत्तर किलोमीटर होता है। मतलब अगर इस तरीके के हथियार का डिप्लॉयमेंट Indian Navy के फ्रंटलाइन वॉरशिप में होता है तो ऐसे जहाज करीबन छह सौ सत्तर किलोमीटर दूर से दुश्मन के सबमरीनों को मार गिरा पाएगा। दोस्तों, बेसिकली देखा जाए तो ये जो एडवांस हाइब्रिड मिसाइल या फिर स्मार्ट मिसाइल है, ये असल में सबसे पहले कैनिस्टर से लॉन्च होता है और लॉन्च होने के बाद ये छह सौ पचास किलोमीटर की दूरी को जब कवर करता है तो उसके बाद पैराशूट के द्वारा ये अपने वॉरहेड या फिर कहे तो टॉर्पेडो को ड्रॉप करता है। और टॉर्पेडो में इस तरीके के मैकेनिज्म का इस्तेमाल किया गया है कि ये हवा से ड्रॉप होने के बाद पानी के अंदर काफी स्टेबल तरीके से गिरता है और उसके बाद अपने जो टॉर्पेडो के मोटर होता है उसे एक्टिवेट करते हुए टॉर्पेडो के तरीके से ही आगे बढ़ता है। दोस्तों, रिपोर्ट के मुताबिक advanced light torpedo shyena के अंदर दुश्मन के सबमरीनों को ढूंढ के उसे तबाह करने का क्षमता है और उसके बाद ये जो बीस किलोमीटर के रेंज है इसके अंतर्गत ये सबमरीन के हर तरीके के मैन्यूवरेबिलिटी को ट्रैक करते हुए और हर तरीके के डिफेंसिव मूव को काउंटर करते हुए सबमरीन के ऊपर हमला कर सकता है। अब दोस्तों दूसरी तरफ ये जो SmartMissile है इसके जो पहला हिस्सा मतलब मिसाइल को असल में निर्माण करने के लिए भारत के ही एग्जिस्टिंग मिसाइल का इस्तेमाल किया गया है और रिपोर्ट में बताया जा रहा है कि प्रलय और सागरिका मिसाइलों को ही मॉडिफाई करके इसके मिसाइल के पार्ट को तैयार किया गया है, जिस कारण यह भी बताया जाता है कि इस तरीके के मिसाइल के परफॉर्मेंस को जांचने के लिए और अतिरिक्त मात्रा में टेस्ट का भी शायद आवश्यकता ना हो, जिससे कि आने वाले समय में ये जल्द से जल्द Indian Navy के बेड़े में शामिल हो सकेगा, जबकि दूसरी तरफ फ्रंटलाइन वॉरशिप में इसे डिप्लॉय करना भी काफी आसान होगा क्योंकि ये कैनिस्टर बेस्ड मिसाइल सिस्टम है। मतलब एक तरीके से कहा जाए तो ये ट्यूब में ही स्टोर रहता है और ट्यूब से ही लॉन्च होता है, जिससे कि इस तरीके के सिस्टमों को नेवी के जहाजों में इस्तेमाल होने वाले वर्टिकल लॉन्चिंग सिस्टमों में आसानी से इंटीग्रेट किया जा सकता है। हालांकि दोस्तों अभी जो नेवी के बेड़े में जहाज है इसमें जिस तरीके के वर्टिकल लॉन्चिंग सिस्टमों का इस्तेमाल किया जाता है वो क्या इस तरीके के मिसाइलों को इंटीग्रेट कर पाएगा कि नहीं, इसका तो जानकारी नहीं है। लेकिन आने वाले समय में नेवी के लिए जो एडवांस वर्टिकल लॉन्चिंग सिस्टम या फिर कहे तो यूनिवर्सल वर्टिकल लॉन्चिंग सिस्टमों का डेवलप किया जा रहा है वो शायद इस तरीके के मिसाइलों को आसानी से इंटीग्रेट कर ले। दोस्तों दूसरी तरफ अब चलिए जानते हैं उस हथियार के बारे में जिसे इंडिया की तरफ से लाइन ऑफ एक्चुअल कंट्रोल या फिर कहे तो चाइना के बॉर्डर में डिप्लॉय करने का तैयारी किया जा रहा है, जो कि पलक झपकते ही चाइनीज एयरफोर्स के एयरक्राफ्टों को हवा से जमीन में ला सकेगा। और दोस्तों ये हथियार है very short range air defence system. दोस्तों बीते तीन सालों से चाइना और भारत के बीच में जो बॉर्डर एरिया है वो काफी गर्म है और एक तरीके से कहा जाए तो कई राउंड के बातचीत के दर बावजूद यहाँ पे डीमिलिटराइजेशन नहीं हुआ है। और चाइना जिस तरीके का हरकतों को कर रहा है, मतलब जिस तरीके से भारत के क्षेत्र में घुसपैठ करने का प्रयास कर रहा है, इससे मेरा मानना तो यह है कि शायद आने वाले समय में भी यहाँ पे ऐसे ही गर्मी रहे। पर दोस्तों चाइना के हरकतों को देखते हुए इंडिया के तरफ से लगातार अपने बॉर्डर में डिप्लॉयमेंट को मजबूत करने के साथ साथ बॉर्डर में नए से नए हथियारों के साथ मिसाइलों का तैनाती किया जा रहा है। और हाल ही में ही मतलब मंगलवार के दिन डिफेंस एक्विजिशन काउंसिल, जो कि डिफेंस मिनिस्टर राजनाथ सिंह के नेतृत्व वाला एक कमेटी है, उसके द्वारा very short range surface to air missile या फिर कहे तो एयर डिफेंस सिस्टमों को डिप्लॉय करने को लेकर एक अनुमति दिया गया है। दोस्तों आपके जानकारी के लिए बता दूं कि फिलहाल एक एक्सेप्टेंस ऑफ नेसेसिटी का जिक्र किया गया है और इस एक्सेप्टेंस ऑफ नेसेसिटी के अंतर्गत जो डीआरडीओ के तरफ से very short range air defence सिस्टमों का डेवलपमेंट किया जा रहा है उसे इंडिया के बेड़े में शामिल किया जाएगा। दोस्तों फिलहाल ये जो सिस्टम है ये लगभग रेडी हो चुका है और जल्दी इसका प्रोडक्शन का काम भी शुरू कर दिया जाएगा और प्रोडक्शन के काम शुरू होने के तुरंत बाद ही इसे इंडिया के आर्म फोर्सेस के बेड़े में शामिल भी कर लिया जाएगा। दोस्तों यहाँ पे very short range air defence system को अगर देखा जाए तो ये एक तरीके के man portable air defence system है जिसे डीआरडीओ की तरफ से संपूर्ण रूप से इन हाउस डिजाइन और डेवलप किया गया है और डीआरडीओ के जो रिसर्च सेंटर इमारत हैदराबाद है वहीं पे ही इसका डिजाइन और डेवलपमेंट का काम हुआ है। इंडस्ट्रियल पार्टनर के रूप में डीआरडीओ के और भी कई तरीके के लैब इसमें काम किया है जिनके द्वारा इसके अलग अलग सिस्टमों का डेवलपमेंट हुआ है। दोस्तों एक तरीके का ऐसा सिस्टम है जो लो ऑल्टीट्यूड में फ्लाई करने वाले लगभग हर तरीके के थ्रेट को न्यूट्रलाइज कर सकता है, चाहे वो दुश्मन के एयरक्राफ्ट हो, अनमैन एरियल व्हीकल हो या हेलीकॉप्टर हो। Very short range air defence system को आप अमेरिका के एफ एम स्टिंगर या फिर रशिया के इग्ला एस जैसे मिसाइलों के साथ भी कंपेयर कर सकते हैं। दोस्तों, इसे एक्चुअली एक सरफेस टू एयर मिसाइल के रूप में ही देखा जाता है, जो काफी शॉर्ट रेंज में काम करता है, लेकिन इसे फायर करने के लिए किसी भी तरीके का कोई लॉन्चिंग व्हीकल या फिर कहे तो कोई लॉन्चर का आवश्यकता नहीं होता है, बल्कि ट्रूप्स इसे कंधे पर रख के ही एयरक्राफ्टों की तरफ निशाना लगा के इसे फायर कर सकता है और उसके बाद मिसाइल में जो मैकेनिज्म है उसके द्वारा मिसाइल आराम से एयरक्राफ्टों का पीछा करके उसे तबाह कर सकता है। हालांकि दोस्तों, ये लो ऑल्टीट्यूड में ही फ्लाई करने वाले ऑब्जेक्टों के खिलाफ काम हो सक कर सकता है, लेकिन हाई ऑल्टीट्यूड में उड़ान भरने वाले एयरक्राफ्ट या अनमैन एरियल व्हीकलों के खिलाफ शायद ये काम ना कर पाए। पर दोस्तों, लाइन ऑफ एक्चुअल कंट्रोल के क्षेत्र में ये काफी महत्वपूर्ण हथियार होगा, क्योंकि यहाँ पे बड़े आकार के या मध्यम आकार के एयर डिफेंस सिस्टमों का डिप्लॉयमेंट नहीं हो सकता है। तो ऐसे में ट्रूप्स के पास अगर इस तरीके के एयर डिफेंस सिस्टम होगा जो कि कंधे पे रख के ही फायर किया जा सकता है, तो ऑब्वियसली फॉरवर्ड मूविंग ट्रूप्स के लिए एयर कवर हासिल करना काफी आसान होगा। वहीं पे दूसरी तरफ अगर देखा जाए तो इस तरीके के इक्विपमेंटों के सहारे जो दुश्मन के अटैक हेलीकॉप्टर है उसे भी निशाना बनाया जा सकता है, जिससे कि दुश्मन के अटैक हेलीकॉप्टर भी इन्फेंट्री के नजदीक आके इन्फेंट्री के ऊपर हमला करने से डरेगा। दोस्तों, यहाँ पे आप लोगों के जानकारी के लिए बता दूं कि रशिया के अंदर जिस तरीके से स्टिंगर मिसाइलों ने तबाही मचाया है और जिस तरीके से रशिया के कई सारे एयरक्राफ्टों को यूक्रेनियन सैनिकों के द्वारा मार गिराया गया है, उससे शायद देखते हुए ही अब very short range air defence मिसाइलों के प्रोजेक्ट को इतना महत्व दिया जा रहा है। जबकि दूसरी तरफ अगर देखा जाए तो इस तरीके के जो शॉर्ट रेंज के एयर डिफेंस मिसाइल है, इसे केवल मात्र कंधे पे रख के ही फायर करने के लिए नहीं बनाया जा रहा है, बल्कि ये और भी कई तरीके से इस्तेमाल हो सकता है और इसे व्हीकल माउंट करके भी बड़े मात्रा में या फिर कहे तो सल्वो के तहत इस्तेमाल कर किया जा सकता है, जबकि इसे नेवी के जहाजों में भी शॉर्ट रेंज या पॉइंट एयर डिफेंस के रूप में भी इस्तेमाल किया जा सकेगा। जबकि अगर देखा जाए तो very short range air defence system सबसे बढ़िया ढंग से इन्फेंट्री लेवल में ही इस्तेमाल हो सकता है और फॉरवर्ड में मतलब आगे की तरफ बढ़ने वाले जो ट्रूप्स है वो अपने आपको हवाई खतरे से बचाने के लिए या फिर कहे तो दुश्मन के जो ग्राउंड अटैक एयरक्राफ्ट और ग्राउंड अटैक हेलीकॉप्टर है उससे सुरक्षित रखने के लिए इस तरीके के हथियारों का इस्तेमाल करता है। तो दोस्तों, ये था आज का वीडियो। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और साथ में बना हुआ बेल आइकन को ही प्रेस कर दीजिए ताकि आप मेरा वीडियो देख पाए सबसे पहले। जय हिंद।